नमस्कार दोस्तों, बतौर साथ आप हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक बहुत ही खास जानकारी देने वाले हैं और इस वीडियो में हम आपके राशन कार्ड से जुड़े हुए सारे सवाल और डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों वीडियो बहुत ही छोटी सी रहने वाली है, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम आपको राशन कार्ड के आपके डाउट जैसे कि APL, BPL, PHH या AAY, इन सभी राशन कार्ड के बीच के जो डिफरेंसेस हैं वो आपको सारे बताएंगे। किन लोगों के लिए कार्ड होते हैं, किन लोगों को इशू किए जाते हैं, किन किन लोगों की क्या क्या इसके अंदर योग्यताएँ होनी चाहिए, वो सारी इस वीडियो के अंदर हम क्लियर करेंगे। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा जरूर देखिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले कैटेगरी में नंबर आता है APL का। दोस्तों आप सभी लोग APL card को जानते होंगे। APL card का मतलब होता है APL यानी कि above poverty line. Above poverty line गरीबी रेखा से ऊपर। दोस्तों अब आप सोच रहे हैं कि ये लाइन आखिर है क्या, तो दोस्तों देखिए अलग अलग स्टेट्स के अंदर गरीबी रेखा निर्धारित करी गई है। जैसे कि हरियाणा में अलग हो सकती है, दिल्ली में अलग, बिहार में अलग और यूपी में अलग। तो दोस्तों ये आपको खुद अपने स्टेट्स में पता करना पड़ेगा कि आपके यहाँ पर गरीबी रेखा क्या निर्धारित की गई है। जैसे कि बिहार के अंदर अगर आपकी वार्षिक आय, पूरे परिवार की सालाना आय अगर पंद्रह हज़ार रुपये से कम है तो आप APL कैटेगरी में नहीं आते, यानी कि आप BPL कैटेगरी में आते हैं। अगर आपकी पंद्रह हज़ार से ऊपर होगी तो आप APL कैटेगरी में आएंगे। उसी तरह से जो हरियाणा के अंदर है वो बीस हज़ार रुपये की इसकी लिमिट है, यानी कि अगर आपके परिवार की वार्षिक आय बीस हज़ार रुपये से अधिक है तो आप APL कैटेगरी में आते हैं। तो दोस्तों अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग ये निर्धारित की गई है। तो दोस्तों इसके अंदर लाभ क्या मिलता है? दोस्तों APL card वालों को कुछ ज़्यादा लाभ नहीं मिलता, इसके अंदर सिर्फ ये आपको एक डॉक्यूमेंट की तरह ही ये कार्ड इशू कर दिया जाता है। दोस्तों कई कई जगहों पर इससे थोड़ा सा आपको लाभ मिलता है, जैसे कि थोड़ा बहुत आपको राशन दिया जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर स्टेट्स के अंदर APL के अंदर कोई भी राशन आपको इशू नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों अगर आपके पास मान लीजिए कोई गाड़ी है, आपके पास खुद का अपना मकान है, कोई ज़मीन है, तो आप इस कैटेगरी में आपको रखा जा सकता है, यानी कि APL कैटेगरी के अंदर ही आप आएंगे। दोस्तों अब बात करते हैं BPL कार्ड की। तो दोस्तों BPL कार्ड का मतलब होता है बी बिलो पॉवर्टी लाइन। दोस्तों बिलो पॉवर्टी लाइन यानी कि गरीबी रेखा से नीचे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि अलग अलग राज्यों में गरीबी रेखा जो है वो निर्धारित की गई है, तो उस रेखा से अगर आपकी इनकम नीचे है तो आप BPL कार्ड की कैटेगरी में आएंगे और BPL कार्ड आप बना सकते हैं। दोस्तों इसके लिए जो जनगणना की लिस्ट है उसमें भी आपका नाम होना चाहिए और साथ ही साथ आपकी जो इनकम है वो निर्धारित की गई सीमा से कम होनी चाहिए। दोस्तों इस कैटेगरी में जो कार्ड जिनका बनता है उनको यहाँ पर बहुत अधिक लाभ होता है, सरकार की सभी सेवाओं के अंदर उनको लाभ दिया जाता है और साथ ही साथ राशन भी उनको काफ़ी अधिक मिलता है और कम रुपयों पे उनको राशन दिया जाता है। दोस्तों तीसरे नंबर पर जो कैटेगरी आती है वो है AAY, यानी कि अंत्योदय अन्न योजना, जो आप जानते ही हैं। तो वो किन लोगों को दिया जाता है? दोस्तों ये उन लोगों को कार्ड इशू किया जाता है जिन लोगों के पास कोई भी इनकम का सोर्स नहीं होता, ना ही उनके पास कोई मकान है, ना ही उनके पास कोई ज़मीन है और ना ही कोई इनकम का साधन है, तो ऐसे लोगों को अंत्योदय योजना कार्ड जो है वो इशू किया जाता है और इस कार्ड के साथ उनको बहुत ही कम यानी कि मामूली रेट पर अन्न जो है दिया जाता है, अनाज दिया जाता है, बहुत ज़्यादा उनको यहाँ से लाभ मिलता है। दोस्तों अगला जो राशन कार्ड है वो होता है PHH यानी कि प्रायोरिटी हाउस होल्ड। अब दोस्तों ये प्रायोरिटी हाउस होल्ड जो है वो अभी-अभी कुछ स्टेट्स के अंदर ये लागू किया गया है। धीरे-धीरे शायद हो सकता है पूरे भारत में भी इसे लागू कर दिया जाए, लेकिन अभी जिन जगहों पे इसको लागू किया है तो वहाँ पर BPL या APL card हटा दिए गए हैं। अब दोस्तों PHH card आखिर होता क्या है? PHH card उन लोगों के लिए है, मान लीजिए आपके पास थोड़ी सी ज़मीन है, आपके पास पक्का मकान है, लेकिन आपके पास जो इनकम सोर्स है वो इतना नहीं है, तो आप PHH card की कैटेगरी में आएंगे। यहाँ पर आपको राशन तो दिया जाएगा लेकिन आपको थोड़ा आपको मूल्य ज़्यादा चुकाना पड़ सकता है। यानी कि AAY के अंदर आपको बहुत ही सस्ते दामों पे आपको राशन अगर मिलेगा तो वहीं PHH के अंदर आपसे थोड़ा ज़्यादा रुपया आपसे लिया जा सकता है। दोस्तों ये भी आप BPL card की कैटेगरी में ही इसको रख सकते हैं, क्योंकि जहां पर BPL और APL card दोनों हटा दिए गए हैं वहाँ पर PHH और AAY card को ही अब लागू कर दिया गया है। यानी कि अब आप PHH card को BPL card की तरह ही मान सकते हैं और उसी तरह से आप उसका लाभ ले पाएंगे। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी आपके राशन कार्ड से जुड़ी हुई। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।